हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job और target UP TET C TET app में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे DELED 4th Semester का हिंदी विषय और ये है आपका राजन सीरीज। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आज हम देखेंगे, यहाँ पे हम लोग देख रहे थे अति लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें हम लोगों ने 24 क्वेश्चन तक देख लिया था। और इस वीडियो में आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 25। तो दोस्तों 25 से लेकर के आज हम देखेंगे आपका क्वेश्चन नंबर 43 तक। तो दोस्तों चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 25 है, हिंदी गद्य की दो विधाओं के नाम लिखिए। दोस्तों इसमें जितने भी क्वेश्चन रहते हैं सब आपके एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन रहते हैं, इसलिए जितने भी क्वेश्चन आप पढ़िए ध्यान से पढ़िए। और दोस्तों यहाँ पर ये क्वेश्चन आपके टेट सुपर टेट के लिए भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, इसलिए जब भी आप पढ़िए तो ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए। तो हिंदी गद्य की दो विधाओं के नाम है नाटक और कहानी। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्नलिखित संस्कृत शब्दों के हिंदी में अर्थ लिखिए। तो तड़ाग का अर्थ होता है तालाब और नृप का अर्थ होता है राजा। तो तड़ाग और नृप दिया हुआ था यहाँ पे, तड़ाग का मतलब तालाब और नृप मतलब राजा। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कह जा, कहे जा, कहा जाता है? प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है सुमित्रा नंदन पंत जी को। ये हम आप लोग को बहुत बार बता चुके हैं दोस्तों आपके इसी क्लास में। और दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 28, हलंत के प्रयोग से वर्ण या अक्षर आधा या पूरा दोनों में से क्या होता है? तो दोस्तों आपको ये भी पता है कि जब भी किसी व्यंजन में हलंत यूज हो जाता है तो वो आधा माना जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 29 है, माँ में हलंत लगा है और माँ वर्ण में आधा, यहाँ पे देखिए अक्षर पूरा अथवा आधा किस रूप में पाया जाएगा? जब किसी भी वर्ड के नीचे हलंत लग जाता है तो वो आधा रूप में पाया जाएगा। यानी देखिए यहाँ पे माँ के नीचे हलंत है तो वो माँ वर्ड जो है वो आधा रूप में पाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए, वंश अंश शब्द में किस चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पे दोस्तों अनुस्वार का प्रयोग हुआ है। ये अंक की जो मात्रा होती है उसको क्या कहते हैं? अनुस्वार कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, समस्त भाषाओं की जननी कौन सी भाषा है? तो समस्त भाषाओं की जननी हमारी संस्कृत भाषा है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 32 है कि हरिभाऊ उपाध्याय का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो हरिभाऊ उपाध्याय जी का जन्म उज्जैन जिले के देवास तहसील के गांव में सन 1892 में हुआ था।
हरिभाऊ उपाध्याय। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, डॉक्टर विद्या निवास की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए विद्या निवास की प्रमुख रचनाओं में निबंध देखें तो निबंध संग्रह में है संचारणी परंपरा बंधन, दूब और अच्छत, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, बसंत आ गया पर कोई उत्कंठा नहीं, बसंत आ गया पर कोई उत्कंठा नहीं, मैंने सिल पहुंचाई, आंगन का पंछी और बंजारा मन, तुम चंदन हम पानी, चितवन की छां, कदम की फूली डाल आदि। ये इनके निबंध संग्रह हैं। अब यहाँ पे देखिए शोध है पाणिनि व्याकरण की विश्लेषण पद्धति और इसमें साहित्य की चेतना, भाषा विज्ञान में हिंदी की शब्द संपदा, रीति विज्ञान। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे हरिशंकर परसाई कौन थे। तो दोस्तों हरिशंकर परसाई का जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के जमानी गांव में हुआ था। वे प्रसिद्ध व्यंग्यकार थे। हरिशंकर परसाई क्या थे? व्यंग्यकार थे। उन्होंने अपने यथार्थ व्यंग में घूसखोरी, स्वार्थ, भ्रष्टाचार और आदि पर चुटीली भाषा में व्यंग्य किया। तो दोस्तों व्यंग्य किस पे किया था? जो भी समाज की बुराइयां, यहाँ पे आपने देखा इसमें क्या लिखा था, इसमें लिखा था घूसखोरी, स्वार्थ और भ्रष्टाचार, ये समाज की बुराइयां हैं। तो बुराइयों पे जो अपनी बातों को रखते हैं वो यहाँ पे व्यंग्य के रूप में रखते हैं कि किस तरह से ये जो हमारा समाज है धीरे धीरे इनकी वजह से खोखला होता जा रहा है। यहाँ पे देखिए पगडंडियों का जमाना, सदाचार का ताबीज, उनके दिन फिरे, निठल्ले की डायरी, तट की खोज आदि इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये इनकी प्रमुख पुस्तकें थी। अब यहाँ पे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, वियोगी हरि का साहित्यिक परिचय दीजिए। तो दोस्तों वियोगी हरि के विषय में यहाँ पे हम लोग देखेंगे। वियोगी हरि सन का जो जन्म हुआ था वो होता 1896 ईस्वी में छतरपुर मध्य प्रदेश में। सन 1932 में साहित्य साधना से हटकर हरिजन सेवक संघ स्मारक, गांधी स्मारक विधि और भूदान आंदोलन में क्रमशः ये जुड़ गए। और आपकी प्रेम शतक, प्रेमांजलि काव्य है इनका, वीर हरदौल छद्म योगिनी नाटक, मेरा जीवन प्रवाह आत्मकथा प्रमुख है। तो दोस्तों मेरा जीवन प्रवाह किसकी आत्मकथा? वियोगी हरि की। और मई 1988 में इनका स्वर्गवास हो गया, यानी कि इन, इनकी मृत्यु हो जाती है।
अब चलिए हम देखते हैं दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, यमक अलंकार की परिभाषा लिखिए। जहाँ एक शब्द अथवा शब्द संग्रह का एक से अधिक बार प्रयोग हो किंतु उसका अर्थ प्रत्येक बार भिन्न भिन्न हो, वहाँ यमक अलंकार होता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए एक शब्द की बात हो रही है, यहाँ पे एक शब्द अथवा शब्द संग्रह की बात हो रही है जो एक से अधिक बार प्रयोग हो रहा है और उसका अर्थ अलग-अलग निकल रहा है, तो वहाँ पे कौन सा अलंकार होगा? वहाँ पे यमक अलंकार होगा। शब्द अधिक बार वहाँ पे क्या होगा? यमक अलंकार होगा। जैसे और उसका अर्थ भी अलग हो, जो शब्द हो उसका अर्थ भी अलग हो। जैसे कनक कनक ते सौ गुनी, आपने सुना भी होगा, ये बहुत बार आपने यमक अलंकार की परिभाषा सुनी होगी, पढ़ी होगी। तो दोस्तों कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय या खाए बौराए जग या पाए बौराए। तो यहाँ पे या खाए बौराए जग का मतलब जो भी कनक है, यानी कि कनक का मतलब यहाँ पे धतूरा है, जो खाने से व्यक्ति बौरा जाता है, यानी कि वो अपना कंट्रोल खो देता है। और या पाए बौराए का मतलब जब कनक का दूसरे कनक का अर्थ क्या है पे सोना है, जिसको पाने के बाद भी आदमी अपने होश में नहीं रहता। कहीं ना कहीं जब उसके पास बहुत ज़्यादा सोना अचानक आ जाए तो तब भी तो आदमी का अपना नियंत्रण खो बैठेगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे पहले कनक का अर्थ सोना और दूसरे कनक का अर्थ धतूरा। यहाँ पे देखिए या पहले कनक का अर्थ क्या है, या पाए बौराए जग और या खाए बौराए। तो पहले कनक का अर्थ सोना और दूसरे कनक का अर्थ धतूरा है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, रूपक अलंकार की परिभाषा लिखिए। जहाँ उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो वहाँ पे रूपक अलंकार होता है। चंद्रिका से लिपटा घनश्याम चरण कमल बंदो हरिराई। तो यहाँ पे देखिए उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप है, यहाँ पे भेद नहीं किया जा सकता, यानी कि वहाँ पे समझ नहीं आ रहा है कि कौन सा उपमेय है और कौन सा उपमान है। चरण कमल बंदो हरिराई, चरण कमल बंदो हरिराई, क्लियर। और यहीं पे देखिए चंद्रिका से लिपटा घनश्याम, चंद्रिका से लिपटा घनश्याम, तो दोनों में देखिए भेद नहीं हो पा रहा कि कौन सा घनश्याम है, कौन सा चंद्रिका है, कौन सा कमल है, कौन सा चरण है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, उपमा अलंकार की परिभाषा लिखिए। तो दोस्तों जहाँ पर उपमेय की उपमान से किसी समान धर्म के आधार पर समानता की जाए वहाँ पे उपमा अलंकार होता है। देख यहाँ पे इसके पहले जब हम लोग पढ़े हैं रूपक अलंकार में, तो वहाँ हमने पढ़ा कि उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो, और यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं कि उपमेय की उपमान से किसी समान धर्म के आधार पर समानता की जाए, यानी कि उसकी तुलना की जाए, तो वहाँ पे उपमा अलंकार होता है। जैसे पीपर पात सरिस मंडोला, तो जिस तरह से पीपल का पत्ता डोल रहा उसी तरह से मन डोल रहा है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे पीपल का पत्ता के समान मन डोल रहा है, यानी कि वहाँ पे उसके समान, उसके साथ उसकी तुलना की जा रही है। क्लियर? अब दोस्तों यहाँ पर देखिए उत्प्रेक्षा अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। तो जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाती है वहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। यानी यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे संभावना व्यक्त की जा रही है कि उपमेय में उपमान की। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए उपमेय और उपमान की जो पहचान होती है उसमें मनु मानो जनो ये सब शब्द आते हैं। तो जैसे अभी आप यहाँ पे पढ़ेंगे, ये आपको क्लियर नहीं किया गया है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें मनु मानो जनो ये सारे शब्द आते हैं। जैसे यहाँ पे है ना, सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलौने गात, मनो मनो या मनो कहीं पे लिखा रहता है, मनो नील मन सैन पर आतप परो प्रभात। तो यहाँ पे मानो यानी कि मानो शब्द, जानो शब्द जहाँ पे आए, उसका अर्थ जहाँ पे आए वहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। क्लियर? चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे है फोर्टी, फोर्टी है, प्रति उपसर्ग से बनने वाले चार शब्द बताइए। प्रति यानी कि प्रति शब्द जोड़ करके चार नए शब्द बनाने हैं। यहाँ पे देखिए प्रतिधन वाद, प्रतिवाद, प्रतिधन क्रिया, प्रतिक्रिया, प्रतिधन एक, प्रत्येक, प्रतिधन इक, इक है यहाँ पे प्रतिधन इक। तो ई धन ई बराबर बड़ी ई हो जाता, आपको पता है ना, ताब में छोटी ई है और फिर छोटी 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 मिलकर बड़ी ही हो जाता, तो इसलिए यहाँ पे प्रतीक हो गया है। तो ये चार शब्द हम लोगों ने देखे प्रति उपसर्ग लगा के। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, सु उपसर्ग लगाकर चार शब्द बनाइए। तो यहाँ पर सु उपसर्ग लगा के चार शब्द, सुधन पुत्र सुपुत्र, सुधन मार्ग सुमार्ग। यहाँ पे देखिए सुधन पुत्र सुपुत्र, सुधन मार्ग सुमार्ग, सुधन अवसर सुअवसर, सुधन मन सुमन। अब दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, जिनको ना जीता जा सके, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखे, जिनको ना जीता जा सके। यहाँ पे इसके लिए क्या शब्द होगा, ये होगा अजेय, जिनको जीता ना जा सके वो अजेय हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, जो सब कुछ जानता हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है, सर्वज्ञ।
यानी कि जो कि सब कुछ जानता है उसको क्या कहेंगे? सर्वज्ञ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही है। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और इस चैनल के माध्यम से आपका हिंदी सामाजिक अध्ययन और शांति शिक्षा एवं सतत विकास अष्टम प्रश्न पत्र इसके नोट्स बना करके आपको स्टडी कराई गई है, तो जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, चैनल की प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आपको चैनल पे जाके उसकी प्लेलिस्ट भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आप बस स्टडी करिए, इस आपको जहाँ भी कोई भी दिक्कत हो कमेंट करके ज़रूर बताइए। आज के लिए बस इतना ही। अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Take care, bye bye, love you all.